जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मेरे प्रिय दर्शकों, आज का जो राशिफल है ये मंथली राशिफल है और वृश्चिक राशि के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले हमने आपको बताया था कन्या राशि के बारे में, तुला राशि के बारे में, और आज की वीडियो में वृश्चिक राशिफल जो मंथली राशिफल है, पूरे महीने का राशिफल है कि जुलाई के महीने में वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, कार्य क्षेत्र कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन, स्वास्थ्य और दाम्पत्य जीवन, ये सब आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। तो प्रिय दर्शकों, आप वीडियो को पूरी देखना और वीडियो के लास्ट में एक छोटा सा उपाय आपके लिए खास। तो हम शुरुआत करते हैं हर रोज की तरह। देखिए, जुलाई मासिक राशिफल जिसका स्वामी बनता है वृश्चिक राशि का मंगल ग्रह, और जुलाई मासिक राशिफल 2024 के अनुसार यह महीना वृश्चिक राशि के जातकों के लिए ठीक ठाक मतलब मिश्रित फल परिणाम लेकर आने वाला है। जहाँ तक आपके कैरियर का सवाल है तो देखते हैं हम घरों की स्थिति जो है, दसम भाव के स्वामी महीने की शुरुआत में कहाँ बैठे होंगे, अष्टम भाव में शुक्र के साथ विराजमान रहेंगे, जिससे नौकरी में थोड़ी बहुत आपके उतार चढ़ाव की स्थिति भी दिखाई पड़ रही है। आपके विरुद्ध कोई षड्यंत्र भी मतलब इसमें रच सकता है, जिससे आप इसकी वजह से परेशानी महसूस भी करेंगे। इसलिए आपको सावधानी रखनी चाहिए ज़रूर, कोई आपका नाजायज़ लाभ मतलब फ़ायदा ना उठा सकता हो। लेकिन छठे भाव में मंगल के कारण इन परिस्थितियों से बाहर निकलने में भी आप आसानी से निकल जाएंगे। व्यापार करने वाले जातकों के लिए यह वर्ष जो है बहुत अनुकूल जो है यह महीना रहने वाला है। आपकी आशातीत सफलता मिलेगी आपको। आपका कोई अच्छा अनुभव साझेदार आपके कंधे से कंधा मिलाकर चलेगा, जिससे आपके व्यापार में अच्छी उन्नति देखने को इस महीने मिलेगी। जो लोग कुंवारे हैं, शादी की शहनाई भी बज सकती है, उनका विवाह हो सकता है। जो अविवाहित जातकों के लिए महीना अनुकूल है, आप अपने रिश्ते को बहुत आसानी से अच्छे से जिएंगे। लेकिन महीने के उत्तरार्ध में कुछ खास सुनी मतलब हो सकती है, कड़वी बात भी हो सकती है। प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव रहेगा, लेकिन आप अपने प्रियतम के लिए कुछ भी करने को तैयार रहेंगे और इसलिए आपका प्रेम जीवन भी धीरे धीरे से सही मोड़ पर आ जाएगा। अब देखते हैं विद्यार्थियों को अपनी तेज बुद्धि का फायदा मिलेगा और कम समय में अधिक पढ़ाई कर पाने का कामयाब भी जो है रह पाएंगे। भाई बहनों का सहयोग आपके साथ रहेगा, परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। लेकिन आप काम में अधिक व्यस्तता के चलते परिवार से कुछ दूरी बना सकते हैं। स्वास्थ्य का ध्यान रखना आवश्यक होगा। विशेष रूप से महीने की शुरुआत कमजोर रहने की संभावना में दिखाई दे रही है। अब हम बात करेंगे सबसे पहले आपके कार्य क्षेत्र की। देखिए, जुलाई राशिफल 2024 के अनुसार अगर हम कैरियर के दृष्टिकोण से यह महीना जो है आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहने की प्रबल संभावना में है, क्योंकि दसम भाव के स्वामी सूर्य महीने की शुरुआत में कहाँ बैठे होंगे? आपके अष्टम भाव में शुक्र के साथ विराजमान रहेंगे, जिससे यह स्थिति नौकरी में उतार चढ़ाव को जन्म दे सकती है। आपके विरुद्ध कोई चाल चल सकता है जिसकी वजह से आपको अपने पद से विमुख होना पड़ सकता है। इसलिए बहुत सावधानी, मतलब सावधानी से एक कदम आगे बढ़ाए और अपने कभी कोई ऐसा गलत काम किया न हो जिससे सामने से आपको समस्या हो सकती हो। इसलिए कोई ऐसा काम न करे ताकि आपको सामने से समस्या हो सके। ईश्वर से प्रार्थना करें वह सामने ना आए, क्योंकि इस समय वह सभी के सामने आ सकता है। अब देखिए महीने के उत्तरार्ध में सूर्य कहाँ बैठे होंगे? नवम भाव में चले जाएंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता के योग बनेंगे। नवम भाव भाग्यघर का है, आपकी नौकरी में बदलाव हो सकता है। अगर आप कोशिश करेंगे तो आपको कोई नौकरी नहीं मिल सकती है। छठे भाव के स्वामी मंगल छठे भाव में विराजमान रहकर आपको मजबूत करेंगे। आप अपने कार्य क्षेत्र की चुनौतियों से बाहर निकल आएंगे, अपने विरोधियों को धूल चटा देंगे और नौकरी में अपनी स्थिति को प्रबल बनाने में सक्षम रहेंगे। अब देखिए महीने के उत्तरार्ध में 12 जुलाई को मंगल कहाँ बैठे होंगे? सप्तम भाव में चले जाएंगे और वहां जाकर देवगुरु बृहस्पति से युति करेंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में बदलाव होने के प्रबल योग बनेंगे। व्यापार करने वाले जातकों के लिए यह महीना शुरुआत में कुछ कमजोर रहेगा, लेकिन देव गुरु बृहस्पति सप्तम भाव में बैठकर आपकी चुनौतियों को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। अब देखिए सप्तम भाव के स्वामी शुक्र अष्टम भाव में सूर्य के साथ विराजमान रहेंगे, जिससे कुछ कार्यों में निराशा का सामना करना पड़ सकता है। 7 जुलाई को शुक्र नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे व्यापारी की यात्रा में बढ़ोतरी होगी और इससे आपके व्यापार को लाभ मिलेगा। आपके व्यापार संबंध भी मजबूत बनेंगे और साझेदार आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे, जो व्यापार के लिए अच्छा समय लेकर आएंगे। अब हम बात करेंगे आपके आर्थिक जीवन की। देखिए जुलाई राशिफल 2024 भविष्यवाणी करता है कि यदि आपकी आर्थिक स्थिति को अगर हम देखें तो यह महीना मिश्रित परिणाम देने वाला होगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की कृपा से आपकी आर्थिक उन्नति के योग बनेंगे। एकादश भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपकी आमदनी में बढ़ोतरी करने वाले होगा। आप व्यापार करते हो या नौकरी, दोनों ही क्षेत्रों में आपको धन लाभ होने के योग भी बनेंगे और बृहस्पति की कृपा से इन कार्यों में आपकी मदद भी जो है रहेगी। महीने की शुरुआत में सूर्य और शुक्र अष्टम भाव में विराजमान रहेंगे, जिससे खर्चे में तेजी बनी रहेगी। और राहु और केतु एकादश भाव में रहकर शुक्र और आर्थिक स्थिति में सुधार होने के योग भी बनाएंगे। महीने के शुरुआत और महीने के मतलब लास्ट में किसी प्रकार की आर्थिक निवेश के लिए अनुकूल नहीं रहेंगे आप, लेकिन महीने के उत्तरार्ध में आपको अपने निवेश से अच्छा लाभ प्राप्त भी हो सकता है। अब बात करेंगे आपके स्वास्थ्य के बारे में। देखिए वृश्चिक राशि वाले, यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मतलब ठीक ठाक रहने वाला है। आपकी राशि के स्वामी मंगल महीने की शुरुआत में कहाँ बैठे होंगे? छठे भाव में विराजमान रहकर स्वास्थ्य समस्या को बढ़ा देंगे मंगल, लेकिन फिर उनसे बाहर भी निकालने में मदद भी करेंगे मंगल ग्रह। आपको दूसरे के झगड़ों में नहीं पड़ना है और वाहन सावधान पूर्वक आपको चलाना है। कहीं ये ना हो कि आप किसी से मांग कर वाहन लेके जाए और वो आपको मना करे। अगर आप वो वाहन मांग कर लेके जाएंगे तो हो सकता है उससे भी आपको नुकसान हो सके, तो इससे आपको बचना होगा। सूर्य और शुक्र के अष्टम भाव में होने से कुछ गुप्त समस्याएं परेशान आपको कर सकती है। अब देखिए महीने के उत्तरार्ध में अपेक्षा करता हुआ अनुकूल दिखाई दे रहा है महीना, और तब आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। लेकिन आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, क्योंकि यही क्रोध आपके रिश्ते को और स्वास्थ्य को दोनों को बिगाड़ सकता है। अब बात करेंगे आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन की। यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो पूरे महीने पंचम भाव में राहु विराजमान रहेंगे, जिससे आप अपने प्यार में पक्के हो जाएंगे। आप कहीं ऐसी बड़ी-बड़ी बातें भी करेंगे जिनसे मतलब जिन्हें समय पर पूरा नहीं कर पाएंगे। यह बात आपकी प्रीतम को पसंद नहीं आएगी और इससे आप दोनों के बीच कुछ गलतफहमियां और कुछ समस्याएं पैदा हो सकती हैं। इसलिए कोई भी ऐसा वादा ना करे जिसे आप निभा ना सके। इससे आपके प्रेम जीवन अच्छे से चलेगा भी। और पंचम भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव में विराजमान होने के कारण आपका प्रेम विवाह होने के प्रबल योग भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। यदि आप प्रयास करेंगे तो आपकी शादी हो सकती है। विवाहित जातकों की बात करें तो ये महीना उनके लिए वैसे तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति पूरे महीने सप्तम भाव में विराजमान रहेंगे, लेकिन सप्तम भाव के स्वामी शुक्र अष्टम भाव में विराजमान होंगे, तो जिससे महीने की शुरुआत में कुछ तनाव आपको हो सकता है। जीवन साथी की कुछ बातें परिवार में समस्या का कारण बन सकती है। सात तारीख को शुक्र नौ भाव में जो है चले जाएंगे, तब इन परिस्थितियों में कुछ कमी आएगी। लेकिन मंगल सप्तम भाव में आ जाएंगे तो 12 जुलाई से मंगल का वृषभ राशि में गोचर होगा, जिससे जीवन साथी के स्वभाव में कुछ कड़ावट और गर्वाहट मतलब बढ़ सकती है। इसलिए कुछ सावधानी आपको बरतनी होगी। अपने आप को ही सही मानेंगे और इससे आप दोनों के बीच हेम का टकराव हो सकता है। जहाँ तक संभव हो इससे बचने की आप कोशिश करें। विवाद और विवाद दोनों से आप जरूर बचें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन सफल हो जाएगा। बात करेंगे आपके पारिवारिक जीवन की। देखिए, जुलाई मासिक राशिफल 2024 के अनुसार यह महीना पारिवारिक तौर पर मिश्रित परिणाम देने वाला होने का संकेत दिखाई दे रहा है। दूसरे भाव के स्वामी बृहस्पति पूरे महीने आपके कहाँ बैठे होंगे? सप्तम भाव में विराजमान रहेंगे और आपके एकादश प्रथम और तृतीय भाव को ये मतलब देखेंगे। इससे भाई बहनों से आपको अच्छा सहयोग भी मिल सकता है, उनसे बातचीत हो सकती है और आपके बड़े भाई भी आपकी मदद करेंगे। हालांकि वे अपने आप में कुछ चिंतित रह सकते हैं। पारिवारिक जीवन में सुख और शांति बनी रहेगी और कुटुंब के मामलों में भी आप अपने जीवन साथी के साथ महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में सफल होंगे। अब देखिए, चौथे भाव में शनि रहेंगे जो कि दसम भाव पर दृष्टि डालेंगे और दसम भाव के स्वामी सूर्य महीने की शुरुआत में अष्टम भाव में रहेंगे और पिताजी को कुछ स्वास्थ्य समस्याएं परेशान भी कर सकती है। आपको उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। और महीने के शुरुआत में ही 16 जुलाई को सूर्य नवम भाव में प्रवेश होने के बाद आपके पिताजी को स्वास्थ्य लाभ होने की संभावना दिखाई दे रही है। इस दौरान उनको कार्य क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी। माताजी का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन शनि महाराज के कारण आप अधिक काम में व्यस्त होने के चलते पारिवारिक जीवन से कुछ दूर हो सकते हैं थोड़े दिन के लिए। परिवार का समय कम दे पाएंगे आप। यह स्थिति पारिवारिक लोगों के कुछ निराश महसूस आपको करने लगेगी, लेकिन काम के लिए आवश्यक भी जरूरी है, इसलिए सभी आपका समर्थन करेंगे और पारिवारिक खर्च करने में पीछे आप नहीं हटेंगे और परिवार में उन्नति भी होगी। आप हो सकता है कि इस वक्त पूरे परिवार पर कुछ न कुछ खर्च भी कर सकते हैं। अब पूरे महीने का वृश्चिक राशि वालों के लिए खास उपाय, शिवजी के मंदिर जाकर क्या करें आप? शिवलिंग पर जल चढ़ाए, सूर्यदेव को प्रतिदिन जल दे, ओम नमः शिवाय का जाप करें, दुर्गा चालीसा का पाठ नियमित करते रहें और प्रिय दर्शकों रुद्राभिषेक भी आप करवाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा और गरीबों को कुछ ना कुछ जरूर खिलाए। तो प्रिय दर्शकों, ये था वृश्चिक राशि वालों के लिए पूरे मंथली का राशिफल। और अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे धनु राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है यह महीना। तो आज के लिए बस इतना ही। जय माता दी।